नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए जोर शोर से तैयारियों में जुटी है और एनडीए में नए दलों को शामिल कर विपक्षी गठबंधन इंडिया के खिलाफ अपना कुनबा मजबूत कर रही है। लेकिन इस बीच कर्नाटक में भाजपा का जनता दल सेक्युलर के साथ गठबंधन संकट में पड़ता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल भाजपा के दिग्गज नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सदानंद गौड़ा ने कहा है कि जेडीएस के साथ गठबंधन करते वक्त प्रदेश के नेताओं की राय नहीं ली गई। NASA के अंतरिक्ष यान को दुर्लभ धातु के आवरण वाले एक एस्टेरॉयड की छह साल की यात्रा पर शुक्रवार को भेजा गया। अधिकांश एस्टेरॉयड चट्टानी या बर्फीले होते हैं, लेकिन यह धातु की दुनिया की पहली खोज बताई जा रही है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यह किसी प्रारंभिक ग्रह के कोर के टूटे हुए अवशेष हो सकते हैं और पृथ्वी और अन्य चट्टानी ग्रहों के दुर्गम केंद्रों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान कर सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मुंबई के जियो वर्ल्ड सेंटर में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के 141वें सत्र का उद्घाटन किया। वहीं शाम छह बजे से कार्यक्रम की शुरुआत हो गई है। यह सत्र इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदस्यों की एक महत्वपूर्ण बैठक के रूप में कार्य करेगा। ओलंपिक खेलों के भविष्य के संबंध में महत्वपूर्ण निर्णय आईओसी सत्र में ही लिए जाते हैं। भारत दूसरी बार और लगभग चालीस वर्षों के अंतराल के बाद आईओसी सत्र की मेजबानी कर रहा है। Operation ajay की दूसरी फ्लाइट शनिवार सुबह दिल्ली एयरपोर्ट पहुंची। इस विमान में 235 भारतीय नागरिक सवार थे, जिन्हें इजरायल से सुरक्षित वापस लाया गया है। Operation ajay के तहत अब तक चार भारतीयों की इजरायल से निकासी हुई है। केंद्रीय राज्य मंत्री राजकुमार रंजन ने एयरपोर्ट पर इजरायल से वापस लौटे लोगों का स्वागत किया। केंद्रीय राज्य मंत्री ने कहा कि दूसरी फ्लाइट से लौटे लोगों का स्वागत किया। भारतीय नागरिकों ने इजरायल से वापस लेने के लिए भारत सरकार को आभार जताया। अब आप केवल सत्तर रुपए में पीवीआर सिनेमा में मूवी देख पाएंगे। पीवीआर इनॉक्स ने ओटीटी की तरह थिएटर में ऑडियंस लाने के लिए सब्सक्रिप्शन मॉडल लाने की योजना बनाई है, जिसके तहत कंपनी छह सौ निन्यानवे रुपए मंथली सब्सक्रिप्शन प्लान लाने जा रही है, जिसके जरिए एक महीने में दस फिल्में देख पाएंगे। इस प्लान के तहत सोमवार से गुरुवार के बीच सत्तर रुपए में मूवी टिकट खरीदे जा सकेंगे। यह प्लान शुक्रवार से रविवार के बीच काम नहीं करेगा। बिहार के बक्सर के ragunathpur रेलवे स्टेशन पर दिल्ली से कामाख्या जाने वाली नॉर्थ ईस्ट ट्रेन की बेपटरी होने के बाद दूसरी बार रेल इंजन बेपटरी हो गया। ट्रायल रन के दौरान लूप लाइन में डीजल इंजन के चार चक्के पटरी से उतर गए। गनीमत है कि कोई हताहत नहीं हुआ। बता दें कि डाउन लाइन मरम्मत के बाद ट्रायल रन के दौरान लूप लाइन में डीजल इंजन को चार चक्का पटरी से उतर गया। ट्रैक रिस्टोरेशन के बाद डाउन लाइन पर ट्रायल किया जा रहा था। इस हादसे के बाद रेलवे की तकनीकी टीम के मेंटेनेंस पर सवाल भी उठने शुरू हो गए हैं। supreme court में कुछ अजीबोगरीब घटनाएं देखने को मिल रही है। शुक्रवार को एक युवक डार्विन और आइंस्टाइन के सिद्धांतों को चुनौती देने supreme court पहुंच गया। याचिका में डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन और आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के फॉर्मूले को गलत ठहराने की बात कही गई थी। युवक की मांग थी कि कोर्ट को इसमें हस्तक्षेप करनी चाहिए। supreme court ने याचिका को लेकर उस शख्स को फटकार लगाई। कोर्ट ने कहा कि हम यहाँ न्यूटन या आइंस्टाइन को गलत साबित करने के लिए नहीं है, इससे बेहतर होगा कि आप अपनी थ्योरी खुद बना लें।
ISRO ने देश के तीसरे मून मिशन चंद्रयान तीन में तब बड़ी सफलता हासिल की जब चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उसकी सफलतापूर्वक लैंडिंग करवाई। ऐसा करके ISRO ने कमाल कर दिया। इसके बाद चौदह दिनों तक चांद पर चंद्रयान तीन के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर ने कई महत्वपूर्ण डेटा इकट्ठे किए। इन डेटा के नतीजों से दुनिया भर के वैज्ञानिक आश्चर्यचकित रह गए हैं। अमेरिकी रिसर्च प्रोफेसर जेफरी गिलिस ताविस ने एक आर्टिकल में चंद्रयान तीन से जुड़ी तमाम उपलब्धियों के बारे में विस्तार से बात की है। केंद्र सरकार ने एक अहम फैसला लेते हुए राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का ठेका समाप्त होने के बाद भी सौ फीसदी टोल टैक्स लेने का फैसला किया है। इसके अलावा उक्त टोल कंपनियों को प्रतिवर्ष टैक्स में थोक मूल्य सूचकांक के अनुपात टैक्स की दरें बढ़ाने का अधिकार होगा। वर्तमान व्यवस्था में राजमार्ग परियोजना का ठेका समाप्त होने के पश्चात टोल टैक्स की दरों में चालीस फीसदी की कमी कर दी जाती है, लेकिन अब सड़क यात्रियों को यह रियायत नहीं मिलेगी। इसराइल और हमास के बीच जारी जंग गुजरते दिन के बाद साथ ही और भी ज्यादा घातक होती जा रही है। आतंकवादी समूह हमास के खिलाफ जारी इस लड़ाई में भारत ने इजरायली सेना का समर्थन किया है। मगर क्या आप जानते हैं कि दो सौ से अधिक कुकी इसराइल की सेना के साथ लड़ने के लिए तैयार है। ये लोग उस इजरायली फोर्स का हिस्सा है जो हमास के लड़ाकों को मुंहतोड़ जवाब दे रही हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में कुकी समुदाय के लोग उनकी खातिर प्रार्थना कर रहे हैं। ये कुकी इसराइल डिफेंस फोर्स में शामिल हैं। रक्षा मंत्रालय ने निर्देश दिया है कि देश के प्रमुख शहरों में उसके सभी विभागों और संगठनों द्वारा रक्षा क्षेत्र में किए गए अच्छे कामों को दिखाने के लिए जियो टैग किए गए सेल्फी पॉइंट बनाए जाएं। यह कहा गया है कि ये सेल्फी पॉइंट तीन की झांकी की तरह होंगे। इन सभी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर को अनिवार्य बताया गया है। विपक्षी दलों के समूह इंडिया गठबंधन ने मेटा के मुख्य कार्यकारी मार्क जुकरबर्ग और गूगल के सीईओ सुंदर पिचई को देश में सांप्रदायिक नफरत को बढ़ावा देने में उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की कथित भूमिका को लेकर पत्र लिखा है, जिसने मांग की है कि ये मंच आगामी चुनावों में तटस्थता बनाए रखें। चुनाव आयोग राजनीतिक दलों और अन्य लोगों के अनुरोधों को ध्यान में रखते हुए राजस्थान में विधानसभा चुनावों के लिए मतदान को दो दिनों के लिए स्थगित करने पर सहमत हो गया है, क्योंकि तेईस नवंबर हिंदू विवाह का एक शुभ अवसर देवउठनी एकादशी है। अब मिजोरम में सभी राजनीतिक दलों ने चुनाव आयोग से तीन दिसंबर को होने वाली मतगणना की तारीख बदलने की मांग की है। आईआईटी जोधपुर में पीएचडी पाठ्यक्रमों में दाखिले के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रक्रिया जनवरी 2024 सत्र के लिए आवेदन हेतु ऑनलाइन पोर्टल सक्रिय किया गया है, जिसकी अंतिम तिथि 20 अक्टूबर 2023 होगी। प्रस्तावित पीएचडी कार्यक्रमों के तहत प्रवेश लिखित परीक्षा और साक्षात्कार पर आधारित होगा। वर्तमान में यहाँ यूजी, पीजी और पीएचडी कार्यक्रमों में चार हजार पाँच सौ से अधिक छात्र हैं। आयकर विभाग ने कर्नाटक में कुछ ठेकेदारों और उनसे जुड़े लोगों के यहां से बयालीस करोड़ रुपए से ज्यादा का कैश बरामद किया है। आधिकारिक सूत्रों ने कहा है कि फिलहाल कार्रवाई जारी है। कैश और कितना है इसके लिए नोट गिनने वाली मशीनें मंगवाई गई है। अधिकारियों ने बताया कि यह कैश कर्नाटक की राजधानी में एक आवासीय परिसर से मिला है, जहां कोई रह नहीं रहा था। यह कैश कार्डबोर्ड बॉक्स में रखा था। एंटीबायोटिक्स कभी इन्फेक्शन का सबसे बड़ा काट होता था। इन्फेक्शन से जान बचाने में सबसे बड़ा मेडिकल हथियार था। अब हाल, अब हालत यह हो गई है कि एंटी माइक्रोबियल इन्फेक्शन में सबसे बेस्ट और इफेक्टिव एंटीबायोटिक भी केवल बीस परसेंट में ही कारगर है, यानी बाकी बचे साठ से अस्सी परसेंट इफेक्टेड लोग खतरे में हैं और उनकी जान जा सकती है। इसकी वजह धड़ल्ले से मनमर्जी तरीके से एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना है।
इसराइल और फलस्तीन के बीच जारी संघर्ष के कारण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमतों में उबाल जारी है। ऐसे में किसी भी समय पेट्रोल और डीजल महंगा होने की खबर आ सकती है। वैश्विक स्तर पर अमेरिकी क्रूड दो दशमलव नौ तीन प्रतिशत की तेजी के साथ पचासी दशमलव तीन चार डॉलर प्रति बैरल और लंदन ब्रेंट क्रूड दो दशमलव आठ शून्य प्रतिशत उछलकर अट्ठासी दशमलव चार एक डॉलर प्रति बैरल पहुंच गया है। पीएम मोदी ने शनिवार को कहा कि नागापट्टिनम और श्रीलंका के कांकेसंथुराई के बीच नौका सेवाओं की शुरुआत दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग तथा आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने तमिलनाडु के नागापट्टिनम और श्रीलंका के कांकेसंथुराई के बीच फेरी सेवा को हरी झंडी दिखाई। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर इस कार्यक्रम में वर्चुअली शामिल हुए। दुग्ध योजना की शनिवार से दूध की आपूर्ति नहीं हो पाएगी। दूध में मिलावट पाए जाने के बाद भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण की क्षेत्रीय इकाई ने दिल्ली दुग्ध योजना को लाइसेंस रद्द कर दिया है। बताया जा रहा है कि डीएमएस दूध में कास्टिक साडा पाया गया है। इस मामले में शुक्रवार को आदेश जारी हुआ, जिसमें कहा गया है कि डीएमएस किसी भी प्रकार से दूध का उत्पादन नहीं करेगा और न ही इसकी बिक्री करेगा। बच्चे को गोद लेने की प्रक्रिया का मानवीय बताते हुए supreme court ने शुक्रवार को इस प्रक्रिया में काफी ज्यादा देरी होने के मुद्दे को उठाया। supreme court ने इस मुद्दे पर टिप्पणी करते हुए कहा कि कई बच्चे बेहतर जीवन की उम्मीद में गोद लिया जाने के इंतजार कर रहे हैं। चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा कि याचिकाकर्ता ने कहा है कि यह प्रक्रिया वास्तव में रुक गई है। बेंच भारत में बच्चों को गोद लेने की कानूनी प्रक्रिया को सरल बनाने की मांग सहित दो याचिकाओं पर सुनवाई कर रही थी। बेंच में सीजेआई के अलावा जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल रहे। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने कहा है कि मिडिल ईस्ट में चल रहे संकट की वजह से फ्यूल को लेकर चिंताएं फिर से परेशान करने लगी है। सीतारमन के अलावा कई और देशों ने भी इस बात को लेकर चिंता जताई है। विकासशील देशों में ग्रोथ के बेहतर संकेतों के बावजूद फ्यूल को लेकर चिंताएं बढ़ रही हैं। वित्त मंत्री ने मोरक्को के शहर माराकेश में जी बीस प्रेसिडेंसी ब्रीफिंग में कहा, मिडिल ईस्ट में हालिया संकट के बाद फ्यूल को लेकर चिंताएं फिर से परेशान करने लगी है। कई देशों ने इस बात को लेकर चिंता जताई है। सरकार ने उबले हुए चावल पर एक्सपोर्ट ड्यूटी की अवधि अगले साल मार्च तक बढ़ा दी है। बाजार में पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करने और घरेलू कीमतों को काबू में रखने के लिए चावल की इस किस्म पर 20 प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी 25 अगस्त से 16 अक्टूबर तक के लिए लगाई गई थी। वित्त मंत्रालय ने एक नोटिफिकेशन में कहा है कि उबले हुए चावल पर एक्सपोर्ट ड्यूटी की अवधि को बढ़ाकर इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक कर दिया गया है। इन पाबंदियों के साथ भारत ने सभी तरह के गैर बासमती चावल के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी है। Online hotel booking platform OYO के सीईओ रितेश अग्रवाल ने शुक्रवार को ऐलान किया कि वे पिता बनने वाले हैं। अपने ऑफिशियल एक्स पर अग्रवाल ने लिखा कि उनकी पत्नी उनके लिए पावर सोर्स रही है। वे दोनों ही ग्यारह साल में मिले थे और अब उन्होंने ऐलान किया है कि वे अपने पहले बच्चे का स्वागत करने जा रहे हैं। उन्होंने लिखा कि ग्यारह साल पहले मेरी मुलाकात गीत से हुई थी, जब मैं एक लड़का था और अपने सपनों के पीछे भाग रहा था। मैं अपने परिवार को यह समझाने की कोशिश कर रहा था कि मैं अपनी खुद की कंपनी बनाना चाहता हूँ। बिहार में चिराग पासवान अपने चाचा पशुपति कुमार पारस के लिए चुनौती बने हुए हैं। वहीं अब उनकी पार्टी के नेता भी मुश्किलें बढ़ाने में लगे हुए हैं। केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के नेता पर गंभीर आरोप लगे हैं। आरएलजेपी के कोषाध्यक्ष सोनाली कुमार सिन्हा पर दफ्तर में युवती के साथ छेड़खानी करने का आरोप है। पीड़िता की माने तो उनके साथ दफ्तर में बदसलूकी हुई है। जब वह दफ्तर से बाहर भागी तो सुनील कुमार सिन्हा ने बीच सड़क से खींचकर ले जाने की कोशिश की। इसकी शिकायत बुद्धा थाना पटना में की गई है।
इसराइल पर फलस्तीन चरमपंथी संगठन हमास के हमले के बाद भारतीय एनजीओ बस्ती जनपद से संचालित इंदिरा चैरिटेबल सोसाइटी ने इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को मेल पर पत्र भेजकर उनके राज्य और राज्य के नागरिकों की मदद के लिए पहल किया है। एनजीओ के सीईओ अजय कुमार पांडे ने बताया कि उन्होंने ईमेल भेजकर कहा है कि इस हमले की खबर से संस्था बच्चे, महिलाओं और बुजुर्गों की सुरक्षा, मनोवैज्ञानिक दबाव, चिकित्सा और भोजन को लेकर चिंतित है। उन्होंने कहा कि संस्था हर संभव मदद करने के लिए तैयार है। इसराइल और हमास के बीच जारी जंग के बीच एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने कहा है कि भारत 100 प्रतिशत इसराइल के साथ नहीं है। उन्होंने उन्होंने कहा कि भारत सरकार का स्टैंड सौ फीसदी इसराइल की तरफ है, ये मैं नहीं मानता। विदेश मंत्रालय ने जो बयान जारी किया है उसने इस बात को साबित कर दिया है। उन्होंने कहा कि फिलिस्तीन को लोगों की जो समस्याएं हैं उसका भारत ने समर्थन किया है। अगर आप अमेरिका जाना चाहते हैं और उसके लिए वीजा का इंतजार कर रहे हैं तो यह खबर आपके चेहरे पर मुस्कान ला सकती है। अमेरिका ने हाल ही में कथित तौर पर भारतीय प्रवासियों को ध्यान में रखते इमिग्रेशन सर्विसेज यानी आव्रजन प्रक्रिया में कुछ बदलाव किए हैं, जिससे ग्रीन कार्ड की बात जो रहे हजारों भारतीयों को राहत मिलेगी। दरअसल अमेरिका ने घोषणा की है कि वह कुछ गैर अप्रवासी श्रेणियों को पाँच साल के लिए रोजगार प्राधिकरण कार्ड प्रदान करेगा, जिससे वहां पर रहने वाले लोगों को सहूलियत होगी। ब्लड कैंसर के जूझ रहे मरीजों के लिए अच्छी खबर है। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन यानी सीडीएससीओ की ओर से देश की पहली chimeric antigen receptor T cell therapy को मंजूरी मिल गई है। रिपोर्टर्स के मुताबिक विशेषज्ञ कार्य समिति की सिफारिश पर इस थेरेपी को बाजार में लाने को मंजूरी मिली है। इस थेरेपी का इस्तेमाल लिम्फोसाइटिक ल्यूकेमिया और बी सेल लिम्फोमा जानलेवा कैंसर से जूझ रहे मरीजों का इलाज किया जा सकेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये थेरेपी ब्लड कैंसर के मरीजों पर करीब अस्सी फीसदी प्रभावी है। राज्य के 10 जिलों में सीड हब बनाए जाएंगे। यहां रबी में गेहूं, दलहन और तिलहन के बीज का उत्पादन होगा। पहले चरण में 3125 एकड़ में प्रमाणित बीज उत्पादन के लिए खेती कराई जाएगी। कृषि विभाग ने इसकी मंजूरी दे दी है। संबंधित जिले के सहायक निदेशक सीड हब के लिए गांव एवं पंचायत का चयन करेंगे। गेहूं के लिए सीड हब का रकबा न्यूनतम 125 एकड़ और दलहन तिलहन के लिए बासठ दशमलव पाँच एकड़ होगा। चयनित गाँव के किसान या किसान समूह के जरिए यहाँ बीज उत्पादन का कार्य कृषि विभाग की देखरेख में होगा। अब कागजात नहीं मिलने की वजह बताकर ऑनलाइन दाखिल खारिज आवेदन को रद्द या उसकी प्रक्रिया में विलंब नहीं किया जा सकता है। इसे तय सीमा में पूरा करना होगा। इसे लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने नई व्यवस्था लागू की है। साथ ही विभाग के सचिव जय सिंह ने सभी समाहर्ताओं को पत्र लिखकर इसे तत्काल प्रभाव से लागू करने का निर्देश दिया है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, संजय यादव, कुंदन मोहम्मद सकीर हुसैन, भान प्रकाश मौर्य, सिद्धार्थ कुमार, मोहम्मद फहीम, नीतीश कुमार सिंह, धनंजय कुमार, अनवर करीम खान, दीपक कुमार, बाबूलाल मरांडी, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने अंतिम फिल्म कौन सी देखी है? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।